डी एड के एकेडमी एक फ्री एजुकेशनल चैनल है, जिसका उद्देश्य ऐसे लोगों की सहायता करना है जिनके पास समय या संसाधनों की कमी है, लेकिन जो पढ़ना चाहते हैं और अपने दम पर आगे बढ़ना चाहते हैं। हम ऐसे छात्रों को एक ऐसा मंच प्रदान करना चाहते हैं जहां सभी लोग अपनी पढ़ाई पूरी कर सकें, सशक्त बनें और जीवन में आगे बढ़कर समाज को और बेहतर बना सकें। यही हमारी इस राष्ट्र देवता के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि है। साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका डी एंड के एकेडमी में। मैं हूं Bhagwat Dangi, founder D and K academy. आज बात करेंगे भारतीय राज व्यवस्था के दसवें वीडियो की। ये दसवां भाग है और इस आ, आज का टॉपिक जो है हमारा वो है संविधान की विशेषताएं। यदि आपने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप सारे वीडियोस इससे पहले इस सीरीज़ के सभी वीडियोस बहुत ध्यान से देखें, क्योंकि ये जो हमारा वीडियो है ये आपको I S, P C S और दो जो भी आप कंपटीशन एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं उन सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में समान रूप से उपयोगी होने वाला है, क्योंकि हमने इसमें सारे फैक्ट्स को भी कवर किया है, साथ में जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको भी इसके अंदर हम क्लियर कर रहे हैं। तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को आप देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करें भारतीय संविधान की विशेषताओं की, तो देखिए भारत भारत का जो संविधान है अनेक दृष्टियों से अनेक एक अनूठा संविधान है। बहुत शानदार तरीके का एक अपने तरीके का अलग संविधान बनाया गया है। ठीक है, इसकी कुछ विशेषताएं जो इसे अन्य संविधानों से विश्व में जो बहुत सारे अलग अलग देश हैं उन देशों के संविधानों से अलग बनाती है, वो क्या क्या है और क्या क्या मेजर पॉइंट्स हैं उनके बारे में हम बहुत डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो पहली तो ये है कि विशाल एवं विस्तृत संविधान है। देखिए भारत का जो संविधान है विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। पहली बात, इतना बड़ा संविधान विश्व में किसी भी देश के पास नहीं है। वर्तमान समय में भारत में के मूल संविधान या मूल संविधान की बात करें, मतलब मूल संविधान जब शब्द आता है तो समझ लीजिएगा उन्नीस सौ उनपचास में जो संविधान बना था या 1950 में जो संविधान लागू हुआ था उस समय की बात कर रहे हैं। तो मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां और 22 भाग थे, जो वर्तमान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद ही हैं, लेकिन अनुसूचियों की संख्या 12 हो गई है और भाग भी 22 ही हैं। लेकिन अगर एक और दृष्टि से देखें, जैसे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे भी हैं अगर, लेकिन चार सौ पैंसठ भी हैं तो वो भी चार सौ पैंसठ अनुच्छेद भी सही है। चार सौ पैंसठ अनुच्छेद क्यों सही है? यदि 21 और 21 का इन दोनों को एक ही गिना जाए तो इस हिसाब से तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है, लेकिन 21 को अलग गिना जाए और 21 का को एक और संविधान अलग अनुच्छेद गिना जाए तो इस तरह से कुल चार सौ पैंसठ अनुच्छेद हैं।
वही बात करें अमेरिका के संविधान की, तो अमेरिका के संविधान में सात अनुच्छेद हैं, कनाडा के संविधान में एक सौ सैंतालीस अनुच्छेद हैं, ऑस्ट्रेलिया के संविधान में एक सौ अट्ठाईस अनुच्छेद हैं और दक्षिण अफ्रीका के जो संविधान है उसके अंदर दो सौ तिरपन एक्ट है, अनुच्छेद हैं। यानी कि जो भारत का संविधान है वो सबसे बड़ा संविधान है, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा अनुच्छेद जो है आर्टिकल्स वो भारत के संविधान में ही हैं। एक बहुत बड़े जो कानून विशेषज्ञ रहे हैं सर आइवर जेनिंग्स, और उन्होंने भारतीय संविधान को विश्व का सबसे बड़ा और विस्तृत संविधान कहा है, क्योंकि हमारे संविधान के अंदर प्रत्येक चीज़ों को बहुत विस्तार से जाके समझाने का प्रयत्न किया गया है ताकि आगे कोई विवाद की स्थिति ना बने। चलिए, दूसरा जो इम्पोर्टेंट हमारा फैक्टर है हमारे संविधान का वो है लिखित संविधान। देखिए, भारत का जो संविधान है वो पूरी तरह से लिखित है। संविधान दो प्रकार का हो सकता है, या तो लिखित होगा या अलिखित होगा। जैसे ब्रिटेन का संविधान है वो पूरी तरह से परंपराओं पर आधारित है, वहाँ कोई लिखित संविधान नहीं है, तो वो अलिखित संविधान है। इसी तरह से भारत का संविधान पूरी तरह से लिखित संविधान है और ये जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता हो जाता है जब लिखित संविधान होना, क्योंकि उससे जो चीज़ें रहती हैं, शक्तियाँ रहती हैं, वो बिल्कुल स्पष्ट रहती हैं। बात करें संसदीय शासन प्रणाली की, तो एक और जो हमारे यहाँ के संविधान की विशेषता है वो है संसदीय शासन प्रणाली। देखिए, संघात्मक संविधान के अंदर दो प्रकार की शासन प्रणाली स्थापित की जा सकती है, क्योंकि भारत का संविधान जो है संविधान जो है संघात्मक है। संघात्मक मतलब राज्य में अलग सरकार होती है और केंद्र में अलग सरकार होती है। जैसे बात करें भारत के अंदर तो क्या है, तो केंद्र में एक केंद्र सरकार है और विभिन्न राज्यों के अंदर राज्यों की अलग अलग सरकारें हैं। तो ये संघात्मक सरकार जो होता, संविधान जहाँ होता है वहाँ दो प्रकार की शासन प्रणाली स्थापित की जा सकती है। पहली जो प्रणाली है अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली और दूसरी प्रणाली है संसदीय शासन प्रणाली। अध्यक्षात्मक जो शासन प्रणाली होती है या प्रेसिडेंशियल शासन प्रणाली जिसे हम कहते हैं, जो अमेरिका के अंदर लागू है, उसके अंदर क्या होता है, और ये संसदीय शासन प्रणाली को पार्लियामेंट्री शासन प्रणाली कहते हैं, और ये अध्यक्षात्मक मतलब प्रेसिडेंशियल। तो ये अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में क्या होता है, जो राष्ट्रपति होता है वो कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है और उसका निर्वाचन जो होता है जनता सीधे उसके लिए वोट डालती है और सीधे जनता उसका चुनाव करती है। वह नियत अवधि तक कार्य करता है, जैसे अमेरिका के अंदर अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली, वहाँ पर अमेरिका में राष्ट्रपति ही कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है और वो जनता के द्वारा सीधे चुना जाता है। अभी जैसे चुनाव अमेरिका में इस वर्ष हुए तो ट्रम्प महोदय जो वहाँ के डोनाल्ड ट्रम्प जो है वो राष्ट्रपति बने, उनके लिए सीधे जनता ने वोट किया और जनता ही उनको चुनकर लाई। तो ये होती है अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली। दूसरी होती है संसदीय शासन प्रणाली जो भारत के अंदर अपनाई गई है। देखिए, संसदीय शासन प्रणाली के अंदर क्या होता है कि जो राष्ट्रपति होता है वो कार्यपालिका का नाम मात्र का प्रधान होता है, मतलब उसके पास वास्तविक शक्तियाँ कोई भी नहीं होती, सारी शक्तियाँ उसके नाम से तो होती हैं लेकिन वास्तविक शक्तियाँ उसे नहीं होती। जो वास्तविक शक्ति होती है या वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति होती है वो जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधियों से गठित मंत्री परिषद में होती है और जिसका मुखिया जो होता है प्रधानमंत्री होता है। होता क्या है, <clears throat> हम जो जनता होती है वो एक आ, सरकार चुनती है या फिर एक जो अपने संसद के सदस्यों को चुनती है। तो जो जिस पार्टी के सबसे ज़्यादा संसद सदस्य चुने जाते हैं वो अपनी सरकार बनाते हैं। और तो जो वो मंत्रिपरिषद होते हैं, क्योंकि वो पार्टी जनता के द्वारा चुनी गई है तो वो प्रतिनिधि जो होते हैं जनता के द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं और वही सारी शक्तियों का प्रयोग करते हैं राष्ट्रपति के बिहाफ पर। चलिए, दूसरा जो है हमारे यहाँ के संविधान की विशेषता वो है मूल अधिकार। देखिए, भारत का जो संविधान है, विधान है, भारत भारतीय में जो भारत के नागरिक हैं उनके लिए कुल छः प्रकार के मूल अधिकारों की घोषणा करता है। और ये जो मूल अधिकार लिया गया है अमेरिका के संविधान से लिया गया है। कौन-कौन से छः जो मूल अधिकार हैं? पहला है समानता का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा है धार्मिक शिक्षा का अधिकार, पांचवा है धार्मिक की स्वतंत्रता का अधिकार और छठवां है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये छह प्रकार के अधिकार जो हैं भारत के लोगों को प्रदान किए गए हैं। जो मूल अधिकार, मूल संविधान था उसमें मूल अधिकारों की संख्या सात थी, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर जब हुआ उसमें संपत्ति का जो मूल अधिकार था उसको भाग तीन से हटाकर अनुच्छेद तीस तीन सौ का के अंतर्गत एक विधिक अधिकार के रूप में परिवर्तित किया गया है। मतलब जो संपत्ति का अधिकार है वो अब मूल अधिकार ना होकर एक विधिक अधिकार है। मतलब कानूनी अधिकार तो है कि हम संपत्ति रख सकते हैं, लेकिन वो मूल अधिकार नहीं है। जिस तरह से मूल अधिकार के लिए, मूल अधिकार के हनन पर हम हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, उस तरह से संपत्ति के अधिकार के लिए नहीं जा सकते। तो ये एक इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं राज्य के नीति निदेशक तत्व की। तो देखिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट विशेषता है हमारे संविधान की। संविधान का जो भाग चार है उसका अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को सम्मिलित किया गया है। इसके अंदर क्या किया गया है, कुछ कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है और ये कर्तव्य किसके लिए हैं, ये राज्य के लिए है। और राज्य से आशय संविधान के अंदर ये होता है, राज्य से का मतलब होता है केंद्र सरकार भी, के, केंद्र भी और राज्य सरकार भी, दोनों के लिए राज्य का मतलब ये होता है। तो केंद्र के लिए भी है और राज्य के लिए भी है। तो ये जो कर्तव्य है राज्य के लिए है और ये कहाँ से लिए गए हैं, आयरलैंड के संविधान से, हमारे भारत के संविधान में ये लिए गए हैं। इनका जो उद्देश्य है एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये शब्द है लोक कल्याणकारी राज्य, और कई बार इससे संबंधित परीक्षाओं में प्रश्न बने हैं। आपको एक कॉन्सेप्ट समझना होगा कि आखिर एक लोक कल्याणकारी राज्य क्या होता है। लोक कल्याणकारी राज्य में ये होता है कि जो सरकार होती है वो जनता के लिए होती है और जनता को सर्व करने के लिए होती है। मतलब वो उसका अल्टीमेट जो होता है वो एक बेहतर राज्य बनाना होता है जनता के लिए। तो ये होता है लोक कल्याणकारी राज्य।
इन्हें न्यायालय द्वारा लागू नहीं कराया जा सकता, परंतु बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा राज्य के नीति निदेशक तत्वों को मूल अधिकारों पर प्राथमिकता दी गई है। मतलब ऐसी कोई बात आती है जब मूल अधिकार और नीति निदेशक तत्वों का आपस में टकराहट होती है या कोई चीज़ नीति निदेशक तत्वों में अलग तरीके से दी गई है, मूल अधिकार उसका वायलेंस करते हैं, तो उस समय नीति निदेशक तत्व जो होते हैं वो ज़्यादा भारी होते हैं, उसके ऊपर लागू होते हैं मूल अधिकारों के ऊपर। चलिए अब बात करते हैं नागरिकों के मूल कर्तव्य, क्योंकि ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विशेषता है भारत के संविधान की। मौलिक जो कर्तव्य होते हैं इनको जो मूल संविधान में ये नहीं थे, आ, इनको सरदार स्वर्ण सिंह समिति एक बनी थी, उसके सिफारिश के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। देखिए बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है, जब भी आप पूरा आ, संविधान हम पढ़ेंगे उसमें बयालीसवां संविधान संशोधन कई बार आना है, तो इसी कारण इसे लघु संविधान या मिनी संविधान के नाम से भी संबोधित किया जाता है, क्योंकि बहुत बड़ा अमेंडमेंट ये हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, जब देश के अंदर इमरजेंसी लगी हुई थी, इंदिरा गांधी जी की सरकार थी। देखिए संविधान में भाग चार का और अनुच्छेद इक्यावन का को जोड़कर कुल दस मौलिक कर्तव्यों को इसके अंदर शामिल किया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, एक नया भाग हमने बना लिया चार का के नाम से और एक नया अनुच्छेद जोड़ लिया इक्यावन का के नाम से। तो इस तरह से कुल दस मौलिक कर्तव्यों को इसके अंदर शामिल किया गया है। और ये जो मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं ये आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं, तो जिसे आपको ये पता ही होगा। चलिए अब बात, माफ़ कीजिएगा, ये आयरलैंड के मूल कर्तव्य आयरलैंड से नहीं लिए गए, मैं फिर से आपसे माफ़ी चाहता हूँ, यहाँ पे मिसप्रिंटिंग हुआ है। ये रूस के संविधान से लिए गए हैं, रशिया के संविधान से मूल कर्तव्य जो हैं वो लिए गए हैं। चलिए बात करते हैं वर्तमान में जो मूल कर्तव्य है उनकी संख्या कितनी है, ग्यारह है। वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य हैं। वहीं बात करें स्वतंत्र न्यायपालिका, तो संघात्मक संविधान में जो संघात्मक संविधान क्या होती है, जब एक केंद्र की सरकार होती है और राज्य की सरकार अलग अलग होती है उसे संघात्मक संविधान कहते हैं। तो उसके अंदर संघ और राज्यों के बीच विवाद होने की स्थितियाँ काफ़ी रहती हैं, क्योंकि कई कई बार जब होता यह है कि संघ केंद्र के अंदर किसी और पार्टी की सरकार है और राज्य के अंदर किसी और पार्टी की सरकार है, तो ऐसे समय में दोनों के मध्य में कुछ विवाद हो सकते हैं। तो इनके इन विवादों के समाधान के लिए और संविधान के निर्वचन का दायित्व जो है न्यायपालिका पर होता है। संविधान का निर्वचन, निर्वचन मतलब संविधान के अंदर क्या लिखा है, संविधान क्या कहता है, वो बताने का जो दायित्व है वो है न्यायपालिका, और उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ही कह सकता है कि आखिर संविधान में कोई बात लिखी है तो उसका अर्थ क्या है, और वो उसको वही डिक्टेट कर सकता है, उसके अलावा और कोई उसे डिक्टेट नहीं कर सकता। आ, उस पर संविधान और मूल अधिकारों के संरक्षण का भी दायित्व होता है, क्योंकि संविधान का अगर वायलेंस हो रहा है, जो पार्टी सरकार जो सत्ता में है अगर वो वायलेंस कर रही है, संविधान के खिलाफ जा रही है, तो फिर जो न्यायपालिका का स्वतंत्र होना उसके लिए ज़रूरी है। यदि न्यायपालिका बंधी हुई है, सरकार के नीचे दबी हुई है, तो फिर वो ऐसे फैसले नहीं ले पाएगी और संविधान और मूल अधिकारों की रक्षा नहीं कर पाएगी। तो इसलिए जो स्वतंत्र न्यायपालिका यहाँ प्रदान की गई है। इसके लिए न्यायपालिका का निष्पक्ष, स्वतंत्र होना आवश्यक है। और इसी के लिए ये प्रावधान भारतीय संविधान के अंदर किए गए हैं कि हमारी जो न्यायपालिका है वो बहुत ही निष्पक्ष है और बहुत स्वतंत्र है। वो जो निर्णय देती है, विभिन्न निर्णयों में आपने देखा होगा कि किस तरह से बेबाकी से निर्णय हमारे यहाँ का जो सुप्रीम कोर्ट है वो लेता है। चलिए अगली जो विशेषता है, कठोर और लचीले पल का बहुत ही अनोखा मिश्रण हमारा संविधान बना हुआ है। देखिए क्या हुआ है कि ये पता कैसे चलता है कि कोई संविधान कठोर है या लचीला है? ये इस तरह से पता चलता है कि उसमें बदलाव करने की क्या प्रक्रिया है। यदि बदलाव करने की, उसमें संशोधन करने की प्रक्रिया जटिल है तो वो एक कठिन संशोधन, एक कठोर संविधान होता है। लेकिन यही वहीं उसमें अगर ईजिली चेंज कर सकते हैं, अमेंडमेंट कर सकते हैं, तो वो एक लचीला संविधान होता है। तो हमारे यहाँ क्या होता है, देखिए संविधान जैसे इसमें बताया गया दो प्रकार का होता है, जिसमें संशोधन की प्रक्रिया जटिल होती है, कठोर संविधान होता है, और वह संविधान जिसमें संशोधन सरलता से किया जा सकता है, लचीला संविधान होता है। देखिए भारतीय संविधान में संशोधन संसद द्वारा किया जाता है, ये साधारण बहुमत से भी किया जाता है, विशेष बहुमत से भी किया जाता है तथा विशेष बहुमत और आधे राज्यों के अनुसमर्थन द्वारा भी किया जा सकता है। मतलब कुल मिलाकर तीन प्रकार की व्यवस्थाएं हमारे यहाँ संविधान को बदलने में। एक साधारण बहुमत क्या है कि टोटल जितने लोग बैठे हैं मीटिंग के अंदर उनका 50% से ज़्यादा अगर कह रहे हैं, 50% प्लस कह रहे हैं कि साहब ये होना चाहिए तो हो जाएगा, तो ये तो हुआ साधारण बहुमत। लेकिन विशेष बहुमत क्या है, तो विशेष बहुमत को पारित करने के लिए क्या करना पड़ता है, देखिए कुल जो संविधान की सदस्य संख्या है, मतलब संविधान के अंदर जितनी सीटें हैं, ना कि जितने लोग भाग ले रहे हैं, जितनी संविधान की सीट है उसके 50% से अधिक लोग कहना चाहिए कि ये हो, प्लस इसके अलावा एक और जो कंडीशन है और सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन जो है कि उस दिन उस बैठक के अंदर जितने लोग शामिल हैं, जितने लोगों ने वोटिंग की है उस निर्णय के लिए, उसको निर्णय को दो तिहाई से अधिक लोगों के द्वारा, तो जो दो तिहाई लोग हैं उससे अधिक उस लोगों के द्वारा उसको पारित हो, हो जाना चाहिए। तो ये दोनों कंडीशन जब हो जाती है तो उसे क्या कहा जाता है, विशेष बहुमत, यानी कि 50% कुल सीट का, यहाँ फिर से ध्यान दीजिएगा, कुल सीट का 50% से अधिक होना चाहिए, प्लस जितने लोगों ने उस रोज वोटिंग की है उसका दो तिहाई होना चाहिए। ये होता है विशेष बहुमत। और जब विशेष बहुमत प्लस आधे से अधिक राज्यों के अनुसमर्थन की बात आती है तो विशेष बहुमत तो ये वाला, फिर आधे से अधिक राज्य की विधानसभाओं के द्वारा अनुसमर्थन, क्योंकि वर्तमान में भारत के अंदर कुल 29 राज्यों प्लस दो केंद्र शासित प्रदेशों के अंदर विधानसभा है, यानी कि कुल 31 विधानसभाएं हैं भारत के अंदर। तो अगर कोई पास करवाना है कोई तो कोई विधेयक वगैरह, तो उसके लिए जो करना पड़ेगा कम से कम 16 विधानसभाओं से पारित होना चाहिए। जो हमारा जीएसटी विधेयक है उसको जो अभी लागू होने वाला है 1 जुलाई से, उसको इनके द्वारा लागू किया गया है, समर्थित किया गया है आधे से अधिक राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा।
चलिए बात करते हैं अगली विशेषता की, तो वो है केंद्रोन्मुख संविधान। केंद्रोन्मुख संविधान का मतलब होता है कि भारतीय संविधान में संघात्मक संविधान के सभी प्रमुख लक्षण उपस्थित हैं। संघात्मक संविधान क्या होता है? जब एक राज्य के अंदर अलग सरकार होती है और केंद्र के अंदर अलग सरकार होती है। क्या क्या जो है प्रमुख लक्षण है संघात्मक संविधान के और क्या कैरेक्टर्स होते हैं उनको देखें। एक तो शक्तियों का स्पष्ट विभाजन, तो हमारे यहाँ शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है, राज्य सरकार की अपनी शक्तियाँ हैं, केंद्र सरकार की अपनी शक्तियाँ हैं। तीन तरह की सूची हमने बनाई हुई है, राज्य सूची, केंद्र सूची और संघ सूची। राज्य सूची पर केवल राज्य सरकार कानून बना सकती है, केंद्र सूची पर केवल केंद्र सरकार कानून बना सकती है, समवर्ती सूची पर दोनों कानून बना सकती है। तो इस प्रकार से हमारे शक्तियों का बहुत स्पष्ट विभाजन है। फिर दूसरा कैरेक्टर होता है कि लिखित संविधान होना, तो हमारे यहाँ लिखित संविधान भी है। संविधान की सर्वोच्चता, अपरिवर्तनशीलता, हमारे यहाँ ये व्यवस्था कि संविधान जो है वो सर्वोच्च है क्योंकि सारी शक्तियों का स्रोत संविधान ही है। तो संविधान अपरि वो बदला नहीं, मतलब संविधान के अंदर बदलाव किया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कहा जा सकता कि संविधान को नीचा कर दिया जाए या संविधान को सर्वोच्चता समाप्त कर दी जाए, उसके स्थान पर संसद की सर्वोच्चता ला दी जाए या न्यायपालिका की सर्वोच्चता ला दी जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ये अपरिवर्तनशील है, इसमें चेंज नहीं होगा, संविधान हमेशा सर्वोच्च ही रहेगा। साथ में स्वतंत्र न्यायपालिका, तो ये जो कैरेक्टर्स हैं ये एक संघात्मक सरकार के कैरेक्टर्स हैं जो भारत के उसमें हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ एकात्मक संविधान की प्रवृत्तियां भी भारत के अंदर मिलती है, जैसे एकल नागरिकता। एकल नागरिकता जो होती है वो एकात्मक संविधान की, मतलब जहाँ एक ही प्रकार की व्यवस्था रहती है केंद्र और राज्यों में, वो व्यवस्था भी हमारे यहाँ तो एकल नागरिकता ये है। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाना, ये व्यवस्था जो कहला, कहलाती है ये एकात्मक संविधान में होती है। आपातकालीन उपबंध, ये भी एकात्मक संविधान में होता है। नए राज्यों के निर्माण की शक्ति जो होती है वो संसद को होती है, ये भी नए एकात्मक संविधान की विशेष विशेषता है। अखिल भारतीय सेवाएं, राज्य सूची पर भी विशेष परिस्थितियों के अंदर राज्य सूची पर भी केंद्र जो है केंद्र सरकार कानून बना सकती है, तो ये शक्ति भी है। तो ये सारी व्यवस्थाएं जो होती हैं एकात्मक संविधान की होती है, जिसके आधार पर जेनिंग्स जैसे कुछ विद्वानों ने भारतीय संविधान को केंद्राभिमुख संविधान कहा है। केंद्राभिमुख संविधान का मतलब होता है कि अधिक शक्तियां केंद्र के पास हैं, कम शक्तियां राज्यों के पास हैं। तो इस प्रकार से भारत का जो संविधान है केंद्राभिमुख संविधान है, यानी कि सेंट्रल की ओर ज़्यादा झुका हुआ, सेंट्रल सरकार के पास ज़्यादा पावर्स हैं। चलिए बात करते हैं भारतीय संघात्मक होते हुए भी एकात्मक की प्रवृत्ति को धारण करता है। मतलब हमारे यहाँ व्यवस्था तो संघात्मक है, लेकिन कुछ व्यवस्था एकात्मक भी है, जैसे ऊपर मैंने आपको बताया। चलिए अब बात करते हैं अगली विशेषता की, तो वो है वयस्क मताधिकार। वयस्क मताधिकार क्या होता है? भारत के अंदर संसदीय शासन प्रणाली अपनाई गई है। संसदीय शासन प्रणाली में क्या होती है, ये एक प्रतिनिधि प्रणाली होती है। इसमें क्या करती है, जनता जो होती है वो अपने प्रतिनिधियों को निर्वाचित करती है और ये निर्वाचित प्रतिनिधि क्या जनता सरकार बनाते हैं। तो ये जो प्रतिनिधियों का जो निर्वाचन होता है इसके लिए वयस्क मताधिकार प्रणाली को अपनाया गया है। वयस्क मताधिकार प्रणाली क्या है, इसमें प्रत्येक भारतीय नागरिक जिसकी 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो, फिर वो चाहे किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, कोई भी भाषा बोलता हो, किसी भी प्रदेश का रहने वाला हो, कैसा भी उसका रंग हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी संप्रदाय का हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सिर्फ एकमात्र उसकी जो शर्त है संविधान हमारे देश के अंदर वो है अट्ठारह वर्ष की आयु प्राप्त किया हो, होना चाहिए, तो वह बिना किसी भेदभाव के मतदान का समान अधिकार उसे प्राप्त हो जाता है। तो ये हमारे यहाँ वयस्क मताधिकार जो व्यवस्था बनी हुई है। वही बात करते हैं संविधान की सर्वोच्चता की, तो हमारा संविधान सर्वोपरि है, क्योंकि सरकार के सभी अंग जो है जैसे कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, इसी संविधान से अपनी शक्ति को प्राप्त करते हैं, इसलिए संविधान सर्वोच्च है। ब्रिटेन के अंदर बात करें तो संसद की सर्वोच्चता है, संसद ही वहाँ सर्वोच्च है, वहाँ पर न्यायालय या संविधान सर्वोच्च नहीं है। संसद द्वारा निर्मित विधि को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। वहीं बात करें अमेरिका की, तो यहाँ पर ये अमेरिका लिख लें आप, यूएसए। अमेरिका के अंदर, अमेरिका के संविधान में न्यायपालिका सर्वोच्च है, क्योंकि न्यायपालिका कभी भी किसी समय जो संसद होता है उसकी बातों को निरस्त कर सकती है, उसके द्वारा बनाए गए कानून को ख़त्म कर सकती है। वह संसद द्वारा बनाई गई किसी विधि को संविधान के अनुरूप न रहने पर असंवैधानिक घोषित कर सकती है। तो वहाँ पर न्यायपालिका सर्वोच्च है, किंतु भारत के अंदर जो है संविधान को सर्वोच्च स्थान दिया गया है और भारत में शक्ति के स्रोत में संविधान सर्वोच्च है, क्योंकि संविधान ही बताता है कि न्यायपालिका क्या कर सकती है, कार्यपालिका क्या कर सकती है और विधायिका क्या कर सकती है। तो ये न्याय जो है संविधान ही बताता है। <clears throat> बात करें संकटकालीन प्रावधानों की, तो संकट काल के संबंध में विशेष प्रावधान हमारे संविधान की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विशेषता है। इसके अनुसार संकट काल के समय हमारी राज्य व्यवस्था में अनेक महत्वपूर्ण परिवर्तन हो जाते हैं। तीन प्रकार के संकटों का उल्लेख हमारे संविधान के अंदर किया गया है। पहला जो है जिसे हम जानते हैं आपातकाल के नाम से या राष्ट्रीय आपातकाल के नाम से, दूसरा जो जाना जाता है राष्ट्रपति शासन के नाम से, और तीसरा वित्तीय आपातकाल के नाम से जाना जाता है। देखिए, युद्ध या बाहरी आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति जब उत्पन्न हो जाती है तो <clears throat> अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार क्या लगता है, राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है। तो एक प्रकार का आपातकाल तो ये हो गया, एक प्रकार का संकट तो ये हो गया। दूसरा जो है, राज्य में संवैधानिक व्यवस्था जब भंग हो जाती है तो राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है, राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। तो ये दूसरे प्रकार का संकट हो गया। तीसरा, जब भारत की वित्तीय स्थिति जो होती है वो संकट में हो जाती है तो उस समय लगता है वित्तीय आपातकाल। तो ये तीन प्रकार के संकटकालीन प्रावधान किए गए हैं। और आपातकाल का जो सबसे बड़ा प्रभाव जो होता है, उसका जो इफेक्ट इफेक्ट होता है वो ये होता है कि जो हमारा संघात्मक शासन होता है वो एकात्मक शासन में परिवर्तित हो जाता है, यानी केंद्र और राज्यों की जो सरकारें हैं सब कुछ केंद्र शासन के हाथ में चला जाता है। और यह प्रावधान जो है संविधान को लचीलापन प्रदान करता है, जो भारत देश की परिस्थितियों में नितांत ही आवश्यक है, बहुत ज़्यादा जरूरी है इस प्रकार का आ, हमारे यहाँ व्यवस्था होना। तो ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी हमारे संविधान के बारे में। आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि ये आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है। यदि आप इसमें आपके कुछ और सुझाव देना चाहते हैं तो आपके सुझावों का भी हम बहुत स्वागत करते हैं। यहाँ हम हमारे द्वारा और इस सीरीज़ के वीडियो डाले गए हैं तो आप उन वीडियोस को देखें। तब तक हम बनाते हैं आपके लिए इसी तरह से और भी उपयोगी वीडियोज़। आ, आप देख रहे थे डी एंड के अकेडमी, जो है नंबर वन जी के चैनल। आज की बात हम यहीं समाप्त करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।